मेरे प्रिय आत्मा, आज बैच दस का चौदहवां दिन है और आज का विषय है आस्था का नियम, लॉ ऑफ फेथ। कितना भी कठिन समय हो, जीवन में कुछ भी खो दीजिए, मगर आस्था या विश्वास मत खोइए। कुछ भी कर रहे हो, अगर अंदर से इसकी अनुमति नहीं मिल रही है तो इसे मत कीजिए। लोग सूक्ष्म यात्रा की बात करते हैं, अगर अंदर विश्वास है कि यह सत्य है तो आप करेंगे, अन्यथा नहीं करेंगे। इस पर यदि विश्वास होगा तभी यह काम करेगा। विश्वास करना भी है। लोग पूर्व जन्म की बातें करते हैं, प्रकटीकरण मैनिफेस्टेशन की बात करते हैं, मगर आपके जीवन में कुछ भी नहीं हो रहा है, नो मैसेज, नो विजन, तो केवल मदद आपकी आंतरिक अनुभूति ही कराएगी। यह देखने की बात नहीं है, विश्वास की बात है। मास्टर कहते हैं कि उन्हें विश्वास था कि वो ध्यान करेंगे, ध्यान सिखाएंगे, और उन्होंने अपने हर श्वास में यह काम किया है और उनकी आस्था अडिग रही। वो कहते हैं कि मेरी आस्था थी कि मैं प्रबुद्ध होगा और हुआ, और तथा लोगों को प्रबुद्ध बनाया। ये अदृश्य ताकतें हैं, यह धैर्य का मामला है। आपका विश्वास आपकी उच्च ताकतों में अडिग होना चाहिए। प्रकृति एक समुचित रूप से कार्य करती है, मगर मस्तिष्क से नहीं पकड़ पाता है। हमारा मस्तिष्क इस विश्वास को, इस धैर्य को डिगा देता है। अगर आपको कर्म पर विश्वास है, इस तीन घंटे के ध्यान पर विश्वास है, तो यह बहुत ही मजबूत ऊर्जा है। आपको चुनाव करने की क्षमता है, आपके पास विल पावर है, आप सृजन करता हैं, इसका प्रकटीकरण कर सकते हैं।
मुझे ब्रह्मांड के नियम में विश्वास है, ध्यान में विश्वास है। आपको चुनौतियां आएंगी, अगर चुनौतियां नहीं आती हैं तो इसमें कुछ गलत है। अगर इन चुनौतियों का सामना कर लेते हैं तो एक मास्टर बनकर आएंगे। अगर आप संदेह में हो तो ब्रह्मांडीय ऊर्जा को अंदर जाने से रोक रहे हैं। आपको अनुभव के लिए अंदर जाना है, अंधविश्वास की तरफ नहीं जाना है। अगर आप अंदर से संदेहों में हैं तो आप ऐसे लोगों को आकर्षित करते रहेंगे। अगर विश्वास अंदर से है तो पूर्ण विश्वास वाले लोग ही आपके पास आएंगे। खुद पर विश्वास कीजिए। हम कुछ भी बोलते हैं, दूसरे के अंदर एक विश्वास जगा देने वाला होना चाहिए। ये सब दूसरों को मदद करने वाले होने चाहिए। अगर प्रयोगों से, अनुभवों से, ज़्यादा ज्ञान से कुछ प्राप्त होता है तो यह अंधविश्वास नहीं है। कोई मौन की बात करता है तो इसे 21 दिन का अनुभव कीजिए, यह नया विश्वास पैदा करेगा। मस्तिष्क तो जल्दबाजी में रहता है, लेकिन ब्रह्मांड में कोई चीज़ जल्दबाजी में नहीं होती। धनात्मक उम्मीद, धनात्मक कर्म ही आपका, आपके विश्वास को बनाए रखेगा। यही विश्वास का नियम है, यही आस्था का नियम है। और धन्यवाद।